Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel guys, tarot with Shivi 888। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं। गाइज अगर आप मेरे चैनल पर आए हैं तो रिक्वेस्ट करूंगी कि सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। गाइज एक जनरल कलेक्टिव और टाइमलेस रीडिंग है, जितना रेजोनेट करे उतना ही रखिएगा। एंड ये reading married unmarried male female सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए भी है। ओके, सो हम स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग को लेकर। हरिहरा का नाम, क्या वो आपको गाइड करना चाहते हैं आज के दिन में? Let's see. Please guide कीजिए एंजल्स, मेरे जो भी व्यूअर्स उनके पार्टनर्स की करंट एनर्जीज मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या है। गाइज मेरा एक और न्यू चैनल है साइकिक टैरो Shivi 888, आप चाहें तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आ, उसमें कुछ लोग बोल रहे थे कि आप हीलिंग वीडियोस को भी अपलोड कीजिए, स्पिरिचुअल अवेकनिंग के वीडियोस और भी सारी चीज़ें। ओके, सो मैं आपको जो रीडिंग करती हूँ उसमें ही आपको मैं थोड़ा थोड़ा गाइड करती जाती हूँ, ठीक है। अलग से मुझे अगर आ, मिलता है डेफिनेटली टाइम तो मैं उसको अलग से भी वीडियो बनाकर उस पर शॉर्ट में अपलोड कर दूंगी। ओके, यहाँ पर जे लेटर बना है पहला, ठीक है, यहाँ पर पहला लेटर जे बना है। कल भी I think J letter बना था, किसी के लिए मैसेज है भाई, जे जो भी है यहाँ पे। यहाँ पर कोई आपके पर्सन आपसे ये कहना चाहते हैं कि मुझे अब प्यार कभी नहीं होगा दोबारा, ठीक है। किसी के पार्टनर का ये मैसेज आ रहा है कि अब मुझसे ये चीज़ें नहीं होंगी, मतलब इस पर्सन का ना ये कुछ ऐसा बोलने की कोशिश कर रहे हैं कि इनका इन सब चीज़ों से अब मन भर चुका है, ठीक है, और इनको लाइफ में अब दोबारा कभी भी किसी भी लव कनेक्शन में इंटरेस्ट है ही नहीं, ठीक है। अब ये पर्सन कहने की कोशिश कर रहे हैं वो अब इन सब चीज़ों से बहुत दूर रहना चाहते हैं। इनफैक्ट ये पर्सन ऐसा बोलने की कोशिश कर रहे हैं कि इनके मन में किसी को भी लेकर कोई प्यार नहीं है अब। इस पर्सन के स्टमक में, ठीक है, बहुत ज़्यादा पेन है इस वक्त में। और I think मुझे यहाँ पर ऐसी भी एनर्जी फिलहाल मिल रही है जैसे इस पर्सन का you know यहाँ पर रूट चक्रा की भी एनर्जी है और यहाँ पर मेरे को सेक्रल की भी और सोलर प्लेक्स, मुझे लोअर चक्रास की एनर्जी फील हो रही है। इस पर्सन का इस वक्त में पेट भी मुझे लगता है कुछ खराब हो सकता है, यहाँ पर ऐसी एनर्जी भी नज़र आ रही है, ठीक है, या फिर इस पर्सन को काफ़ी ज़्यादा पेन हो रहा है। ओके, हम्म, ये पर्सन समझ नहीं पा रहे हैं कि इस पर्सन को लोअर साइड पर इतना पेन क्यों हो रहा है, या फिर इस पर्सन को इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट क्यों हो रखी है, अचानक से चीज़ें क्यों हो रही हैं। एक तो ये मुझे लगता है अपनी फैमिली के मैटर से कुछ काफ़ी ज़्यादा मतलब डिस्टर्ब है इस वक्त में, और इस पर्सन को कुछ यहाँ पर इश्यूज भी नज़र आ रहे हैं, जैसे you know यहाँ वहाँ दर्द होना <laughs> ठीक है, स्पेशली इनके लोअर साइड पर। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा इस पर्सन को ना ऐसे लग रहा है कि आ, अब मैं करूँ तो करूँ क्या, ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा इस पर्सन को वो मिल रही है, ठीक है। देखिए मैस्कुलिन्स की जो एनर्जी आती है या उनकी जो अवेकनिंग होती है वो बहुत फास्ट होती है, ठीक है। फैमिलिन की जो अवेकनिंग है वो स्लो प्रोसेस है, यूनिवर्स आराम आराम से आराम आराम से करते हैं, क्योंकि उनको इनर वर्क ज़्यादा करना होता है और उनके ऊपर you know उनको एक्चुअली इनर वर्क करना होता है और उनकी वो चीज़ें जल्दी सरेंडर करती हैं, ठीक है। तो उनको पाथ देते हैं यूनिवर्स और you know धीरे धीरे समझाते हैं, ठीक है, क्योंकि काफ़ी इमोशनल होती हैं, तो जब रोती है तो परमात्मा को भी you know तकलीफ होती है। बट यूनिवर्स जब मैस्कुलिन्स को अवेकन करते हैं तो इनकी लाइफ में तो ऐसे एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक उनकी अवेकनिंग बहुत फास्ट प्रोसेस है। इनको इतना आसान, मतलब इतना ये जितनी देर में ये सोचेंगे कि क्या हो गया उतनी देर में दूसरी परेशानी आ जाएगी। इन लोगों की बहुत तेज़ी से काम होता है, डीएफ के ऊपर आराम से काम करता है यूनिवर्स, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ ऐसा मैसेज है। किसी का पर्सन यहाँ पर ये सोचने की कोशिश कर रहा है कि ये कनेक्शन मेरे लिए सरदर्द बन गया, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है ना, जब आपसे रिलेटेड चीज़ें होती हैं तो you know आप ऐसा सोच सकते हैं। मेरे व्यूअर्स भी कई बार ऐसा कमेंट सेक्शन में लिखते हैं कि कहीं क्या क्यों ये इंसान मेरी लाइफ में आया, पूरी लाइफ मेरी हिल गई, ठीक है, ऐसा हो गया वैसा हो गया। इसी तरीके का मैसेज ये पर्सन भी देने की कोशिश कर रहे हैं कि मेरा सरदर्द बन गया आपका कनेक्शन, ठीक है। You know मतलब सरदर्द इस इस चीज़ में कि इंसान चाह रहा था चीज़ें उसके अकॉर्डिंग हों, लेकिन इस कनेक्शन में चीज़ें उसके अकॉर्डिंग नहीं हुई। सबसे बड़ी सबसे बड़ी बात तो यहाँ पर यही होती है कि आप चाहते हो चीज़ें आपके अकॉर्डिंग हो, आपके दिमाग के अनुसार हों, और परमात्मा कहते हैं कि तुम्हारे दिमाग के अनुसार इस इस जर्नी में एक चीज़ नहीं होने वाली, लगा के देख लो तुम अपना दिमाग, ठीक है। इस जर्नी में चीज़ें उसके हिसाब से हो जाएंगी जो चीज़ों को बहुत मतलब सही और गलत में जो बहुत ही ज़्यादा कहते हैं ना सही होता है, ठीक है। हालांकि दिमाग तो अच्छे अच्छे लगा लें इस जर्नी में तो भी उनका कुछ होता तो है नहीं, अंत में होता वही है जो परमात्मा को करना होता है। तो यहाँ पर ऐसी एनर्जी महसूस हो रही है कि पर्सन को ना ऐसा लगता है कि अब होता है नहीं और आज तक इस पर्सन की मर्जी का चीज़ें हुआ है नहीं, तो कहाँ क्यों ये कनेक्शन इस पर्सन की लाइफ में आया या फिर आना ही नहीं चाहिए था, ठीक है, ऐसा कुछ मैसेज है। हम्म कोई ऐसा भी कहने की कोशिश कर रहा है ना मैं तुमसे मिला होता, ना मैं तुमसे मिली होती, ना ये सब हुआ होता, ठीक है।
इस पर्सन को अपने आसपास बहुत ज़्यादा खुशबू आ रही है इस वक्त में। मुझे ऐसा लगता है एंजल्स की प्रेजेंस है इस पर्सन के आसपास। इस पर्सन को हो सकता है एंजल नंबर्स भी दिखाई दे रहे हो, पर ये नोटिस नहीं कर रहे हैं, क्योंकि मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि इस पर्सन को ना एक ऐसी खुशबू आती है अपने चारों तरफ, जो ये पर्सन नोटिस तो करते हैं कि ये मुझे खुशबू किस चीज़ की आ रही है, लेकिन अभी तक शायद ये पर्सन जान नहीं पाए हैं, ठीक है। एक अजीब सी अजीब सी खुशबू इस पर्सन को अपने चारों तरफ आती है, ठीक है। यानी कि इस पर्सन के ये यहाँ पर ऐसा मैसेज आ रहा है कि इस पर्सन के अराउंड चारों तरफ यानी कि पॉजिटिव एनर्जीज हैं, ठीक है। हम्म इस पर्सन के अंदर अभी फिलहाल मुझे बहुत गुस्सा नजर आ रहा है, ठीक है। ब्लेमिंग एनर्जी है शायद इस पर्सन के अंदर, ब्लेमिंग एनर्जी इस इस, इस उसमें है कि आ, मुझे नहीं चाहिए था ऐसा कनेक्शन, मेरे को नहीं चाहिए थी ऐसी चीज़। ये भी देखो, ये भी कितनी अच्छा मैसेज यहाँ पर निकल कर आया गाइस। दुनिया में अगर आपको सबसे ज़्यादा अच्छा मिल जाए तब भी आप ईश्वर से जाकर यही कहेंगे कि क्यों दिया था मुझे, मुझे सबसे अच्छा नहीं चाहिए था, मुझे तो उतना ही अच्छा चाहिए था जितनी अच्छी मेरी बुद्धि है, ठीक है। मतलब यहाँ पर ऐसा मैसेज निकल कर आ रहा है कि जितने भी लोग स्पिरिचुअल कनेक्शन में हैं, किसी अच्छे कनेक्शन के साथ थे और उन्होंने अपने दिमाग की वजह से, अपने ईगो की वजह से, अपनी जिद की वजह से, अपने गुस्से की वजह से, अपनी अपनी इनसिक्योरिटीज़ की वजह से, अपने डिस्टॉर्शन की वजह से कनेक्शन को बहुत स्ट्रांगली ख़राब किया है। वो ये नहीं मानते कि मेरी डिस्टॉर्शन की वजह से चीज़ें ख़राब हुई हैं, वो ये बोलते हैं कि काश तुम आए ही ना होते। यानी अगर आपको बहुत अच्छा भी परमात्मा दे देना और उतने अच्छे आप नहीं हो पहले, तो भी आप चीज़ें नहीं संभाल सकते। ना आपसे बहुत अच्छा संभाला जाएगा, ना आपसे बहुत बुरा संभाला जाएगा। आपसे उतना ही संभाल सकते हैं जितनी आपके पास बुद्धि और जितने तरीके के इंसान आप हो, ठीक है। तो वही ये पर्सन मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं। मतलब इतना अच्छा इंसान भी अगर आपको मिल जाए उसके बाद भी आप बोलो क्यों आया था, इसका अर्थ तो ये हुआ कि आप अपने अकॉर्डिंग चाह रहे थे और यूनिवर्स ने आपको आपकी उम्मीद से ज़्यादा दिया था, या उम्मीद से ज़्यादा थाली में परोसा था और उतने की आपको भूख थी नहीं तो आपने वही किया कि खाना छोड़ दिया। तो वो एनर्जी यहाँ पर निकल कर आ रही है। I am sure guys, जब जिस दिन ये पर्सन अवेकन हो जाएंगे हंड्रेड परसेंट तरीके से, उस दिन नहीं बोलेगा ये पर्सन ऐसा कि क्यों आपने आ, उस इंसान को मेरी लाइफ में भेजा था। जिस दिन ये जान जाएंगे रियलिटी, जब तक इनको इनके दिमाग की, इनका सबकॉन्शियस माइंड ऑलरेडी सब कुछ जानता है, ठीक है, मतलब बहुत सारी चीज़ें इस पर्सन को ऑलरेडी पता होती हैं, लेकिन जिस दिन इस पर्सन के दिमाग की बत्ती खुलेगी, ठीक है, यहाँ पर मैट्रिक्स में, उस दिन इस पर्सन को रियलाइज होगा कि ये किस चीज़ की शिकायत कर रहे थे परमात्मा से। ओ ओ ये पर्सन ऐसे भी बोलने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे कि आपसे भी ऐसा बोलने की कोशिश कर रहे हैं कि तुमने भी कभी मेरी बात नहीं मानी, ठीक है, तुमने भी हमेशा अपनी चलाई है, तुम ही मेरी बातें मान लेती, तुम ही मेरी थोड़ा, तुम ही मुझे थोड़ा समझ लेती, यहाँ पर समझ लेते या समझ लेती या फिर कुछ भी इस तरीके का बोलने की कोशिश कर रहे हैं।
यहाँ पर कुछ ऐसा मैसेज आ रहा है कि कोई ये कहने की कोशिश कर रहा है कि अगर मैं कुछ कह रहा था या कह रही थी तो तुम ही अंडरस्टैंड कर लेते, ठीक है। मतलब यहाँ पर ऐसा मैसेज है कि एक्सपेक्टेशन एक्सपेक्टेशन एक्सपेक्टेशन, ठीक है। और ये ये जो जर्नी है वो है अनकंडीशनल की। जब तक आप सारी एक्सपेक्टेशंस को रिलीज करके अनकंडीशनल लव में नहीं चले आते, आपका यूनियन पॉसिबल नहीं हो पाता है, क्योंकि आप शिकायतों की एनर्जी में हैं और जब तक आप शिकायतों की एनर्जी में हैं तब तक यहाँ पर पॉसिबिलिटी नहीं है कि यूनिवर्स डिवाइन जस्टिस आपके साथ हो इस तरीके से, ठीक है, कि वहाँ पर आपके पार्टनर भी परेशान रहेंगे, आप भी परेशान रहेंगे। तो कुछ ऐसी एनर्जी यहाँ पर निकल कर आ रही है कि यहाँ पर आपसे ये कहा जा रहा है कि आप पहले समझ सकते थे, ये पर्सन जो बोल रहे थे आप मान सकते थे, आपने क्यों नहीं माना, आपने क्यों नहीं समझा। यहाँ पर किसी के पर्सन जे लेटर, यहाँ पर जे लेटर भी निकल कर आया था, ठीक है। मतलब किसी के पर्सन की एनर्जी यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि high low high low high low हो रही है, ठीक है। पहले उसको हाई हाई होती है जब उसको आपकी अच्छाइयाँ समझ आती हैं, फिर लो हो जाती है जब समझ में आता है कि आप चीज़ें, जब उसका दिमाग एक्टिव होता है, ठीक है। मतलब इस जर्नी में ऐसा होता है ना, पहले आप फिर आगे की तरफ जाएंगे, फिर धक्का लगेगा, फिर पीछे आएंगे, फिर आगे जाएंगे, फिर पीछे आएंगे, फिर आगे जाएंगे, फिर धीरे धीरे करके आप हील हो पाते हैं, ठीक है। ऐसे चलती है जर्नी। मतलब <laughs> पहले high low high low high low, फिर सीधी लाइन, <laughs> ठीक है। सो वो एनर्जी है ये, ओके। अच्छा, ये पर्सन आपको स्टॉक भी कर रहे हैं, मतलब अब ये भी है, शिकायत भी करनी है, लड़ना भी है, चार बातें भी सुनानी है, ब्लॉक भी करना है, सेपरेशन में भी जाना, फिर स्टॉक भी करना है, ये भी कमाल की चीज़ है, ठीक है। मतलब ये पर्सन आपको स्टॉक कर रहे हैं। कल मैंने आपको एनर्जी दी थी कि आपका पार्टनर आपको स्टॉक कर रहा है, ठीक है। और बीच बीच में गाइज आपको आपको ही चीज़ों के लिए ब्लेम भी कर देते हैं ये पर्सन, ठीक है। और यहाँ पर कहीं ना कहीं ऐसा भी मैसेज निकल कर आ रहा है जैसे मतलब उस पर्सन का दिमाग ख़राब हो चुका है। जब ये पर्सन अपने आप से सवाल करते हैं कि अगर ये पर्सन आपको नहीं चाहते अपनी लाइफ में तो ये आपको स्टॉक क्यों कर रहे हैं, ये आपको क्यों चाह रहे हैं, या फिर ये आपको देखना क्यों चाहते हैं कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है। हम तो ये कहते हैं कि जिसको जिससे आपको मतलब नहीं है उसके बारे में आपको क्यों जानना है, जब आप उससे दूर ही जाना चाहते हैं। इंसान दूर नहीं जाना चाहता, सिर्फ उसका ईगो ये मानने के लिए रेडी नहीं होता है, ठीक है। ये यहाँ पर मैसेज आ रहा है, ईगो ईगो खेलो। <laughs> यहाँ पर जेड लेटर है और एस लेटर है।
अच्छा, इस वक्त में आप लोगों को जो ड्रीम्स आ रहे हैं उन ड्रीम्स को थोड़ा सा डिकोड करने की कोशिश करो। आपका पर्सन आपको ड्रीम में आकर क्या कह रहा है, ठीक है। <clears throat> थोड़ा फोकस करिएगा अपनी ड्रीम्स में जाकर ये देखने की कि आपका जो पर्सन है वो आपसे क्या कहने की कोशिश कर रहा है। ऑल्सो जो लोग कहते हैं कि ड्रीम्स को याद नहीं रख पाते हैं वो अपने थर्ड आई पर मेडिटेट करके सोएं, यानी टेन मिनट्स जब वो सोने जाते हैं टेन मिनट्स आंख बंद करके ओम मेडिटेशन कान में लगाएं, उसको सुने और उसके बाद सोएं, ठीक है। यूनिवर्स से ये बोलकर कि वो क्लियर मैसेज आपको आपको डिलीवर करें, ठीक है। आपको आपके सपने भी याद रहेंगे और आपको मैसेज भी समझ में आएगा। देखते हैं आपके कार्ड्स क्या बताते हैं। प्लीज गाइड कीजिए एंजल्स, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की Current feelings मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या है। ओके गाइस, देखिए कितना अच्छा मैसेज निकल कर आ रहा है। आपका पर्सन रियल में जानता है कि रियलिटी क्या है, सब जानते हैं अपनी रियलिटी, सबके इंट्यूशंस उनको फुल ऑन गाइडेंस दे रहे हैं और सब अपनी रियलिटी को जानते हैं। लेकिन प्रॉब्लम होती है उनके माइंड को समझाने की, उनका माइंड बीच बीच में तर्क वितर्क करता है, अच्छा ऐसा नहीं तो ऐसा होता है, ऐसा नहीं तो ऐसा। और फिर सोशल मीडिया के कुछ ऐसे पोस्ट आपकी तरफ ज़रूर आएंगे जो आपको कंफ्यूज करेंगे, आपकी हीलिंग में वो हेल्प करते हैं। शुरुआत में आपको बड़ा कंफ्यूज करते हैं वो। आप सोचना तो चाहते हो, इंट्यूशंस को फॉलो करना चाहते हो, पर वो दिमाग के जो पोस्ट आते हैं आपके सामने, ऐसे लोग आएंगे जो कहेंगे लव ऐसा होता है वैसा होता है। ये चीज़ें आपको बहुत भ्रमित करती हैं स्टार्टिंग में, क्योंकि आपके अंदर पूरी हीलिंग नहीं है और यूनिवर्स ऐसे ही आपको हील करते हैं, high low high low high low ले जाके। यहाँ पर ऐसा मैसेज निकल कर आ रहा है कि आपका जो पार्टनर है वो आपकी तरफ आना चाहता है, ठीक है, नाइट ऑफ वॉन्ड्स, ठीक है। और ये चीज़ उसको मालूम है, उसकी खुशी कहाँ, आप सबको मालूम है, यहाँ पर जितने लोग आए हैं सबको मालूम है इनकी खुशी कहाँ है। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम है मन को समझाने की।
यानी हम ये भी कह सकते हैं कि दिमाग को समझाने की। मन चाहता है चीज़ें उनके अकॉर्डिंग हों, ठीक है, और इस जर्नी में चीज़ें सरेंडर के अकॉर्डिंग होती है। जैसे आप सरेंडर करेंगे, आप सारी कंसर्न सरेंडर कर दीजिए, सारी प्रॉब्लम, सारी चीज़ें, सारे दुख दर्द, सारी सारी योजनाएं, कैसे होगा, क्या होगा, कौन मानेगा, कोई मानेगा नहीं मानेगा, ठीक है, कोई कुछ करेगा नहीं करेगा, कुछ हुआ नहीं हुआ, ठीक है, मुझे पेन हो रहा है, उसे पेन हो रहा है, इतनी दुनिया भर की सारी टेंशन को ले जाकर सरेंडर कर दो, ऑटोमेटिक चलती है जर्नी, ठीक है। यहाँ पर मैसेज आ रहा है कि आपके जो पर्सन है उन्होंने वो ट्रू सोलमेट एक टाइम पर अपनी थर्ड पार्टी में देखा है, ठीक है, एंड उसको बहुत जल्दी ये चीज़ समझ में आ गई कि भाई वो नहीं है, ठीक है। मतलब ये पर्सन को ऐसा लगा था कि you know हम कहते हैं ना कि जब आपको कोई सामने से दिखता है ना, और ये भी कहीं ना कहीं यूनिवर्स का एक वो होता है कि वो कहते हैं ना कि आपको यूनिवर्स ने एक टेस्ट करने की कोशिश की है, परीक्षा ले ली आपकी, और परीक्षा में इंसान फेल हो गया क्योंकि उसको लगा कि ये जब आप बहुत ज़्यादा दिमाग से चल रहे होते हो ना और आपको ऐसा लगता है कि यार यार ये सारी कंडीशंस फिट बैठ रही है इस इंसान पे, यही इंसान बेटर है मेरे मेरे लिए, ठीक है। तो जहाँ पर आपको ऐसा लगता है यूनिवर्स भी आपको बिल्कुल ऐसा शो करा देते हैं कि देखो यही आपका ट्रू सोलमेट है, यही इंसान आपके लिए परफेक्ट है, ओके। और उसके बाद आप फंस जाते हैं। बिल्कुल आपके पर्सन के साथ वही एनर्जी है, ये अपनी उसी या उसी चीज़ के बारे में सोच रहे हैं कि आखिर ये इस इस ट्रैप में आए कैसे, आखिर ये इस चीज़ में आए कैसे, ये कैसे नहीं पहचान पाए, क्यों नहीं पहचान पाए, क्योंकि आपके दिमाग के अकॉर्डिंग जितनी चीज़ें आपको चाहिए थी किसी कनेक्शन में, वो स्टार्टिंग में आपको उस इंसान में नजर आ गई और सारी चीज़ें सारी चीज़ों में वो इंसान फिट हो गया। क्योंकि वो फिट हो गया, वो आप उसे अपनी लाइफ में ले आए और आपने अपनी इंट्यूशंस को टोटली इग्नोर कर दिया। जो आपके इंट्यूशन चिल्ला चिल्ला के आपकी सोल कुछ कह रही थी वो आपने नहीं सुना, आपने नहीं सुना, फंस गए, ठीक है। यहाँ पर ऐसा मैसेज आ रहा है with ten of cups card, ठीक है। आपके पर्सन फिलहाल इस इस सिचुएशन से निकल जाना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये एनर्जी है टेन ऑफ शॉर्ट्स, ओके। मतलब इस पर्सन को ये रियलाइज हो रहा है कि वो नहीं है, वो इंसान वो नहीं है। अब क्या होना यहाँ पर चीज़ें, मतलब इस पर्सन को गुस्सा भी आ रहा है, इस पर्सन का ईगो भी टूट रहा है, और इस पर्सन को ना मतलब इस पर्सन के हिसाब से चीज़ें भी नहीं हो रही हैं, तो अंत में इस पर्सन के पास कोई ऑप्शन नहीं बच रहा है। सो इस पर्सन को ये है कि मुझे नहीं करना प्यार व्यार, ठीक है, मुझे इन सब चीज़ों में नहीं पड़ना, मैं तो अपना अकेला ही सही हूँ, अकेली सही हूँ, मुझे नहीं करना ये सारी चीज़ें। तो इस तरह की ऊर्जा में आपका पार्टनर जा रहा है। यहाँ पर टेन ऑफ कप्स की भी एनर्जी है। ये ऑफर जो है ना कहीं ना कहीं फैमिली की तरफ से आया था, तो कहीं ना कहीं पर्सन अपनी फैमिली से भी बड़े डिस्टर्ब हैं, ठीक है। जैसे फैमिली आपके लिए कोई ऑफर ला रही है या फिर फैमिली की तरफ से कोई चीज़ आ रही है, ठीक है। मैं यहाँ पर दो चार दिन से ऐसे रीडिंग कर रही हूँ, मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ लोगों की यहाँ पर ऐसी एनर्जी भी है कि you know marriage खतरे में है, ठीक है। आपकी नहीं, आपकी नहीं, ऐसा हो सकता है कि आप ऑलरेडी थे इस पर्सन के साथ मैरिड, लेकिन चीज़ें आपकी लाइफ में आगे जाकर बिगड़ गई हैं। बहुत सारे ऐसे लोग कमेंट सेक्शन में आते हैं कि जिनकी हस्बैंड वाइफ के बीच में कोई थर्ड थर्ड पार्टी आई है, ठीक है। और मतलब ये तो पॉसिबिलिटी ऐसा नहीं है कि आप हस्बैंड वाइफ बन गए तो नहीं हो सकता है, बिल्कुल पॉसिबल है, ठीक है। पहले भी पॉसिबल है, बाद में भी पॉसिबल है। डिपेंड करता है कि कब कार्मिक सिचुएशन आपकी लाइफ में आ रही है वो आपको सिखाने के लिए। यहाँ पर कुछ ऐसा मैसेज भी निकल कर आ रहा है गाइस के आ, पेज ऑफ कप्स कार्ड के साथ कि आपके जो पर्सन है ना वो मतलब फैमिली से भी बहुत डिस्टर्ब है, और जैसे इस पर्सन को ना मतलब ये चीज़ मालूम है कि ये पर्सन आपकी तरफ आना चाहता है, लेकिन आप आपकी तरफ भी एक पर्सन की जिद है इस चीज़ की कि आपने इस पर्सन की बात क्यों नहीं मानी उस वक्त, आप भी तो इस पर्सन की बात मान सकते थे, आप भी तो इनकी सुन सकते थे, आपने भी नहीं इस पर्सन को उस तरीके से रिस्पॉन्स किया, फैमिली ने भी नहीं किया, सबने अकेला कर दिया। यानी कि वही बात है कि पर्सन के दिमाग से सारी चीज़ें हुई हैं, लेकिन उसको ब्लेम अभी भी दूसरों को करना है, उसको अभी भी ये करना है कि मेरा हाथ पकड़ के लोगों ने मुझसे काम करवाया। वो ये मानने के लिए तैयार नहीं कि जब वो ये कर रहा था या कर रही थी तब उसका हाथ नहीं पकड़ा था किसी ने, ठीक है, वो अपनी मर्जी से ही कर रहा था, ठीक है। कोई भी काम अगर आप नहीं करना चाहते, कोई भी ज़बरदस्ती आपसे कोई काम करवा नहीं सकते। आप कोई काम करते हो या तो लालच में, या तो अहंकार में, या तो आ, किसी डर में, या तो किसी प्रेशर में, या तो फिर अपनी किसी ज़रूरत के लिए, या फिर आपको कुछ दिखावा करना है, इन्हीं सारी चीज़ों में आप काम करते हो। आप सही या गलत सोच कर काम करेंगे, आपके डिसीजंस गलत होंगे नहीं। ये इस पर्सन को अभी भी रियलाइज नहीं हुआ है। अजीब ही अजीब लोग हैं इस पूरी दुनिया में। और देखते हैं हम और यूनिवर्स क्या कर रहे हैं इस वक्त। मेजर अरकाना यूज़ करेंगे। यहाँ पर इस गाइस इस पर्सन की लाइफ में कर्मा की एनर्जी बहुत हाई है, ठीक है, बहुत हैवी एनर्जी है। टावर, डेथ और डेविल आप देखिए एक साथ आए हैं। मतलब इस पर्सन की लाइफ में ना जैसे एक लगता है ना चारों तरफ से, मैंने अभी बताया था कि मैस्कुलिन्स का ईगो बहुत बुरी तरीके से तोड़ते हैं परमात्मा, ठीक है। फेमिनिन की तो ईगो होती है, उनके अंदर भी होती है, बहुत ईगो होती है, वो भी इस तरीके की एनर्जी में होती है कि ऐसा हो जाए वैसा हो जाए, वो भी नहीं इतनी जल्दी मैस्कुलिन एनर्जी में ऑपरेट करती, कोई दिक्कत नहीं है, बट इनका जो ईगो होता है वो अलग ही दर्जे का होता है, ठीक है। सो ईगो पे वार हो रहा है इस वक्त में, ठीक है, हर तरफ से ऐसे ईगो ब्रेक हो रहा है। एंड फिर डेथ और टावर और डेविल की एनर्जी दिखा रही है कि आपके जो पार्टनर इनकी लाइफ में चीज़ें खत्म हो रही हैं, एंडिंग्स, मेजर एंडिंग्स, ठीक है। और यहाँ पर टावर की भी एनर्जी है इस वक्त में, तो तूफान तबाही वाला सीन है गाइस, ठीक है, लगातार वही रीडिंग आ रही है। आपके जो पर्सन है वो जब तक इस चीज़ को मान नहीं लेते कि ट्रू लव, अनकंडीशनल लव, उसमें कोई कंडीशन नहीं लगाई जाती है, तब तक इस पर्सन को परमात्मा छोड़ने वाले, जिस दिन ये मान जाएंगे उस दिन चीज़ें इस पर्सन की लाइफ में ठीक होने लगेंगी, सरेंडर कर देंगे जब, तब तक तो यहाँ पर आप देखिए डेविल है, डेथ है और टावर है, ठीक है। मेजर एंडिंग्स, तूफान और नकारात्मकता से स्ट्रांगली डील कर रहा है आपका पार्टनर, नेगेटिविटी से डील कर रहा है। और यहाँ पर ये सारी चीज़ें इस पर्सन की लाइफ में हो रही हैं क्योंकि यहाँ पर आपकी पावर हाई है, ठीक है, आप बहुत ही स्ट्रांग अपनी एनर्जी में, यहाँ पर वर्ल्ड की एनर्जी है, ठीक है। यहाँ पर चीज़ें वो होनी है जो ईश्वर ने लिखी है, ना कि वो जो इन्होंने अपनी मर्जी अपने दिमाग के अकॉर्डिंग कर ली है अपनी ईगो के चलते, ठीक है। ईगो पे भी यूनिवर्स का ऐसा नियम रहता है कि ego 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 ऐसे बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, एंड फिर यहाँ पर जाके परमात्मा यहाँ से गिरा देंगे नीचे, सीधा यहीं से गिरा देते तो सही रहता, तो थोड़ी चोट लगती। अब यहाँ तक चढ़ने के बाद इंसान बहुत फूल जाता है कि अरे मैं तो कुछ हूँ, वो यहाँ से गिरेगा तो सोचो कितनी तेज चोट लगेगी।
ऐसा यहाँ पर मैसेज है। आपके पर्सन के हम कुछ चार्म्स लेते हैं आज, ठीक है। ओके, ये पर्सन के अंदर हाई मैस्कुलिन एनर्जी है बहुत ज़्यादा, यहाँ पर सन की एनर्जी है। ये मतलब बहुत ही ज़्यादा वैसे इंसान पर्सनैलिटी है, मतलब इसका बहुत नाम वाम हो सकता है दुनिया में, ठीक है, और अच्छी जॉब में हो सकते हैं या फिर किसी पोजीशन पर हो सकते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर मैसेज मिल रहा है। <clears throat> ओके, इस पर्सन का फेस बहुत ही ज़्यादा क्यूट सा है, ठीक है। ये पर्सन जो है वो कहीं ना कहीं बहुत दिलदार किस्म के इंसान है, चीज़ों को बांटना इस पर्सन को बहुत अच्छे से, वो लोग होते हैं ना जो कि खुले दिल से बांटते हैं, आओ तुम मुझसे मांगो मैं तुम्हें दूंगा, चाहे मैं ईगो में ही क्यों ना दूं लेकिन मैं दूंगा, वो एनर्जी इस पर्सन के अंदर है। लीडरशिप क्वालिटी हो सकती है, इस पर्सन को ट्रैवल करना बहुत पसंद है, ठीक है, इस पर्सन को ट्रैवल करना बहुत पसंद है, घूमने फिरने का इंसान बहुत शौकीन है। ओके, यहाँ पर इस पर्सन के, इस पर्सन को ना बहुत अलग अलग चीज़ों के साथ काम करना अच्छा लगता है, यानी इस पर्सन को ऐसी जगह जाना, ऐसी चीज़ें करना जो लोग नहीं करते, नॉर्मल लोग नहीं करते, वो चीज़ों को बहुत पसंद करता है ये इंसान, ठीक है। एडवेंचर्स पसंद हो सकते हैं इस पर्सन को, थोड़ा चालाक भी है, थोड़ा नहीं काफ़ी चालाक है ये इंसान, ठीक है। You know universe में ये पर्सन मानते हैं, ठीक है, लेकिन अपनी बुद्धि के अनुसार। हम्म इस पर्सन को, इस पर्सन को ऐसे लोगों के साथ रहना बहुत ज़्यादा पसंद आता है जो इस पर्सन की लगातार तारीफ़ें करें, जो इस पर्सन के आगे you know हमेशा झुके रहें कि तुम महान इंसान हो, तुम मेरे लिए, तुम मेरे मतलब फ्रेंड्स भी ऐसे पसंद आते हैं जो इस पर्सन की बहुत तारीफ़ करें। ओके, ये पर्सन एक अच्छे डांसर हो सकते हैं, ठीक है, डांस करने का इस पर्सन को शौकीन हो, शौक हो सकता है, ये अच्छे डांसर भी हो सकते हैं। <clears throat> इस पर्सन को फ्लावर्स बहुत पसंद है, फ्लावर्स गिफ्ट देना काफ़ी पसंद है, ठीक है। यहाँ पर शेर भी है, मतलब पावर तो इस पर्सन के पास बहुत है, यानी ज़िद्दी और बहुत ही पावरफुल इंसान है, मतलब लड़ाई झगड़े में नंबर एक, ठीक है, और उस तरीके का इंसान है कि कोई भी काम पे आ जाए तो करके मानेगा, ठीक है। मतलब इस पर्सन के अंदर स्ट्रेंथ कम नहीं है, अपनी बुद्धि चलाता है, ठीक है, अगर सही सही तरीके में लगा ले अपनी बुद्धि तो इस पर इतनी पावर है कि कोई भी काम बहुत ईजिली कर सकता है इंसान। ओके, इस पर्सन को ना मोहब्बतें जो मूवी है वो बहुत ज़्यादा पसंद है, ठीक है। मोहब्बतें जो आपने देखी है ना वो मूवी, ठीक है, वो शायद इस पर्सन को बहुत पसंद है। आ, उसकी लव लव स्टोरी काफ़ी ज़्यादा पसंद है यहाँ पे, मतलब जो भी है वो मूवी इस पर्सन को बहुत ज़्यादा पसंद है, I think, पता नहीं कि वो चैनल हुआ है, ठीक है, ये चार्म देख के। <coughs> सो गाइज ये चार्म मैसेजेस हैं आपके पर्सन के, अगर आपसे रेजोनेट करते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो please like this video, subscribe my channel. Thank you guys.